एज वीदियो मा हमी हलेक्स को बारे मा कुरा गर्षओ ज्यामिति मा इसचिलिंडर बने को जाए उट डा सर्फेस हो isanishingसारफेस लाई सीधा रहा हा हरोले ट्रेस्ट गरर बनाया कोँच रत्व सीधा रहा हरूलए हमी जनेरेटर मचोँ रत्यो जेनेरेटर चे येवटा फिक्स रेखा, जो लाहामी आक्सीस बन्चों, तो आक्सीस संग समानांतर उन्ये गरी, ती सिधा रेखा हरू, कुने येवटा कॉर्फ भर मूब गर्शन, रत्यो शरीव मूब मुदाखरी ट्रेस्ट उन्ये, बन्ने, सर्फेस लाहामी सिरें अनि, फिक्स्ट डिरेक्शन, ये निलू रेखा, जो संग समानांतर भायर, जेनेरेटर हरू, मूब गर्शा, घुम्दाशा, तेसलाई, आक्सीस बन्ने चा, तेसले, शिरिंडर मा जेने, जेनेरेटर को, र, आक्सीस को, सेम डिरेक्शन होंच, और धात, कॉन्स्टांट ड अंगल मा, इंट्रसेक्ट गर्दाच, तेसले, मानों, बेक्टर ए चाहिए, जेनेरेटर को, डारेक्शन मा, हुने, यूनीट बेक्टर हो, और, बेक्टर ट चाहिए, कॉर्ब मा, हुने, यूनीट ट्रांजान्ट बेक्टर हो, बने, देखी, तो, यूनीट ट्रांजान्ट वेक्टर ले तो हेलिक्स कु जिनरेटर रे वेक्टर A संगा जयले बनी कंस्टांट अंगल बनाऊद अचा तेसे ले T रा A ले बनाऊने अंगल जाएं कंस्टांट वन्जा भनें जा यदी तो अंगल अल्फा हो भनें देही T dot A equal to cos alpha वन्जा रहे हां जाएं अब कुरा गरों characteristic property of helix को the necessary and sufficient condition for a curve to be a helix is that the curvature and torsion are in constant ratio मानो स्रियोटा helix हो जस मां बेक्टर A ले तिसको जनेरेटर को unit vector लाई जानाऊद अचा भने बेक्टर T ले चाहें तो helix को tangent vector मा होने unit vector लाई जनाऊद अब नेसेसरी and sufficient condition for the curve to be helix माने को चाहें तो unit tangent vector रो जनेरेटर मा होने vector A हरुको 20 मा constant angle बन्नु हो मानो तो angle चे अल्फा हो भने हमी T dot A equal to cos alpha लेखना सक्षों अब इसलाइ derivative गर्दाखेरी with respect to S हामीले T को derivative kappa N अनी dot A यहां A भनेयोको बनी constant हो रो cos alpha भनेयोको बनी constant हो जाहें ले cos alpha को derivative 0 भायो अब इसलाइला हमी N dot A equal to 0 लेखना सक्षों किना माने in general kappa चाहें 0 अब दाहिना बने टियो फिक्स वेक्टर x, चाहें, प्रिंसिपल नर्मल संगी पर्पेंडिकूलर छो तो अर्थ हो तो वेक्टर x, चाहें आवब रेक्टिफ्द प्लेट में परothing छो किरेंड़ वने यो प्रिंसिपल नर्मल संगी लंब भाय, त्यसको अर्थ अब रेक्टिफाइंग प्लेन लाई T रब B ले स्पैन गरेगो हुँँछ त्यसकारण त्यु वेक्टर A ले T संग अल्फा बनने कोड बनायेको हुँँआले अब त्यु वेक्टर A ले B संग चे 90 मैनेस अल्फा बनने कोड बनाऊद छो यसले गर्दा आमी लेखना सक्षां कि T dot A भनेगो कस अल्फा रब B dot A भनेगो चैं कोड 90 मैनस अल्फा त्यु वनेगो T dot A भनेगो कस अल्फा बायो रब B dot A भनेगो चैं सञ अल्फा भायो अब एक्वेशन द्वी लाई डेरिवेटिव गर्दाखेरी विध रस्पेक्ट तो S, यानकु डेरिवेटिव टाव बी मैनस कपा T अनी डट A इक्वास जिरू भायो अब इसमा टाव बी डट A मैनस कपा T dot A इक्वास जिरू लिखना मिल चान। अब B dot A भाने को चाहिए sin alpha रो T dot A भाने को चाहिए cos alpha भायो को ले तो व्यालू अबरू शॉट गर्दाखेरी यामी kappa by tau is equal to sin alpha by cos alpha equals to 10 alpha पाऊचों जोन चाहिए constant वा किने भाने alpha constant भायो को ले 10 alpha भाने constant भाव दसलि यहाँ kappa by tau भाने को constant भाने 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 भानेद भाव लो खो खो ब